तो फ्रेंड आज इस video में मैं बात करूंगा एक online photo editing software जिसका नाम है photopea. एंड ये एक्चुअल में जो Photoshop सॉफ्टवेयर है उसका एक alternate software. तो फ्रेंड जो हम लोग Photoshop यूज़ करता हूँ प्रोजेक्ट या खास करके जो यूट्यूबर है या जो ब्लॉगर है उन लोग अपना ब्लॉगिंग में या YouTube में जो पिक्चर लगाने के लिए, एडिट करने के लिए खास करके Photoshop यूज़ करते हैं। तो उन लोगों के लिए एक अच्छा ऑप्शन है ये photopea. क्योंकि फ्रेंड Photoshop में काम करने के लिए हम लोग क्या करना पड़ता है, Photoshop को हम लोगों को computer में इंस्टॉल करना पड़ता है एंड वो computer का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो भी मैच करना पड़ेगा, नहीं तो आपका Photoshop यूज करने के टाइम आपका लैगिंग होगा। लेकिन फ्रेंड ये जो photopea सॉफ्टवेयर है इसको आप यूज करने के लिए computer में इंस्टॉल का जरूरत नहीं है। ये डायरेक्ट ऑनलाइन जो cloud computing होता है उसी के थ्रू ये ऑनलाइन काम करता है। आप लोग जानते हैं cloud computing क्या है? तो आप लोग नहीं जानते तो हम बेसिक से थोड़ा सा बोल देता हूँ। cloud computing एक ऐसा माध्यम है जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, घर में बैठ के ऑनलाइन के थ्रू कुछ भी सॉफ्टवेयर को हम लोग इजीली एक्सेस कर पाएंगे। हालांकि वो सब्सक्रिप्शन होता है, उसके लिए हम लोग को पैसा पे करना पड़ता है, मतलब अपना कुछ भी आपका सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन रहे, लेकिन हम लोग कुछ भी हैवी सॉफ्टवेयर को इजीली एक्सेस कर पाएंगे कुछ दूसरा डिवाइस में जाके, मतलब ऑनलाइन किसी दूसरा डिवाइस में जाके वहां पे इंस्टॉल किया हुआ कुछ भी हैवी सॉफ्टवेयर को हम लोग इजीली एक्सेस कर पाएंगे cloud computing के थ्रू। ये एक ऑनलाइन मतलब सर्विस है जिसके लिए सब्सक्रिप्शन चार्ज देना पड़ता है, ईयरली या मंथली सब्सक्रिप्शन चार्ज होता है। हालांकि आपका जो Photoshop है उसका भी सब्सक्रिप्शन होता है cloud computing के थ्रू, लेकिन वो बहुत ज़्यादा होता है, वो सबके लिए अफोर्डेबल नहीं है। एंड ये जो photopea है इसको भी हम लोग cloud computing के थ्रू ही एक्सेस करेंगे, लेकिन ये फ्रेंड एकदम मतलब बिल्कुल फ्री होता है एंड एक जेन्युइन वर्जन है एंड एक ऑथेंटिक सोर्स के थ्रू आता है, तो मतलब एक ऑथेंटिक सॉफ्टवेयर है एंड ये पूरा सिक्योर होता है। एक्चुअल में फ्रेंड जितना भी cloud computing के थ्रू आप जितना भी सॉफ्टवेयर यूज करेंगे सब पूरा पूरी जेन्युइन एंड मतलब एकदम सिक्योर होता है, ठीक है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। एंड फ्रेंड इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि आप इसको अपना फ़ोन में, स्मार्टफोन में, अपना tablet में या computer में सब में यूज़ कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सबका वर्जन सेम है। तो फ्रेंड आज इस video में इसी के बारे में बात करूंगा, तो आप लोग इस video को स्टार्ट से एंड तक पूरा देखिए जिससे आपको डिटेल में पता चले इसके बारे में। सो Hello Friends, मेरा नाम है नजमुल खान, आप सब लोगों को हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो फ्रेंड पहले मैं आप लोगों को अपना फ़ोन में करके दिखाऊंगा, उसके बाद मैं अपना लैपटॉप में आपको दिखा दूंगा कैसे करना है नहीं करना है, ठीक है। तो पहले फ्रेंड आप अपना फ़ोन से जो क्रोम ब्राउज़र है उसको ओपन कीजिए, गूगल में क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे सर्च कीजिए photopea एंड सर्च ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड जो पहला जो नंबर आया वही है photopea का ऑप्शन, photopea डॉट कॉम। तो सिंपल सा फ्रेंड उस पर क्लिक कर दीजिए।
तो फ्रेंड ये मेरा जो photopea वर्जन है, सॉफ्टवेयर है, वो ओपन हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यू प्रोजेक्ट है, यहाँ पे क्या क्या प्रोजेक्ट यहाँ पे Support करते हैं वो नीचे दिया हुआ है। पीएसडी मतलब जो Photoshop का जो फाइल है वो भी यहाँ पे Support करता है, ठीक है। एंड एनी सब कुछ यहाँ पे Support करते हैं, यहाँ पे दिखा हुआ है सब कुछ। तो मैं न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करता हूँ एंड न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे ओपन हो गया। तो आप पहले सेटिंग कर लीजिए, जो स्क्रीन का सेटिंग होता है वो कैसे सेटिंग आप लोगों को चाहिए। यहाँ पे बहुत सारा सेटिंग दिया हुआ है, पूरा फिक्स्ड सेटिंग दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सेटिंग दिया हुआ है। यहाँ पे एफ बी शेयर इमेज के लिए है, YouTube प्रोफाइल के लिए है, YouTube कवर के लिए है, प्रिंटर के लिए है, यहाँ पे फोटो है, फोटो हिसाब से, स्क्रीन के लिए है, mobile के लिए है, सब अपना हिसाब से यहाँ पे होता है। हम लोग स्क्रीन में जाएंगे एंड यहाँ पे जो फुल एच डी का वर्जन है उसी पे क्लिक करेंगे। या आप लोग यहाँ पे जो सात सौ कुड़ी पी है ये भी आप कर सकते हैं, जो हम लोगों का YouTube का है बेसिकली YouTube या ब्लॉगिंग के लिए, उसके लिए आप लोग इसको सिलेक्ट कर सकते हैं बारह सौ अस्सी इंटू सात सौ कुड़ी को। इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे फ्रेंड देख लीजिए आ गया। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, यहाँ पे आप व्हाइट कर सकते हैं, बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से कीजिए, मैं व्हाइट करके यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे क्रिएट हो गया, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे जितना भी ऑप्शन है साइड में फ्रेंड, सब आपका जितना भी Photoshop का है ना, सब उसी के हिसाब से। आप ऊपर में भी देख सकते हैं सब कुछ है यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे सब Photoshop के हिसाब से ही है। मैं आप लोगों को पूरा इसको डिटेल्स में दिखाऊंगा नहीं, आप लोग इसका डिटेल्स में कोई video चाहते हो तो आप लोग कमेंट पे लिखिए, तब हम लेके आएंगे इसको डिटेल में पूरा क्या क्या यूज़ है इसका सबका। और आप लोग बेसिकली Photoshop जानते हो तो इसको आसानी से यूज़ कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लेयर का ऑप्शन है, उसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो चला जाएगा, ठीक है। तो मैं सिंपल से एक इमेज लेके आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे क्या करना है नहीं करना है। तो फाइल में जाइए, यहाँ पे न्यू करेंगे, न्यू करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा किया हुआ है। आप न्यू करेंगे तो फिर आ जाएगा वही सेटिंग, ठीक है। तो हम फाइल में जाएंगे, ओपन करेंगे एंड एक पिक्चर ले लेंगे। यहाँ से मैं इसी को ले लेता हूँ। लोडिंग हो रहा है, आ गया पिक्चर, ठीक है। इसको आप जूम करके देख सकते हैं, जूम आउट जूम इन कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे जो रेक्टेंगुलर शेप है हम उसका यूज़ करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, एक ही टूल का यूज़ करता हूँ, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक किए एंड फ्रेंड इसको हम लोग पहले इसको एक नया लेयर बना लेते हैं, उसके बाद दिखाएंगे। तो पहले नया लेयर के लिए यहाँ पे चला जाते हैं, न्यू लेयर आ गया, उसी पे क्लिक करेंगे एंड इसके बाद इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको अपना पोर्शन में रेड कर देता, रेड हो गया, इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, आप लोग तो सब जानते ही हैं। तो एक रेक्टेंगुलर शेप आ गया, ठीक है। ऐसी करके आप शेप बना सकते हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे टाइप करके यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के लिए थोड़ा दिक्कत होता है, छोटा स्क्रीन हो जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं। एंड फ्रेंड इसको आप घुमा के भी देख सकते हैं, इसको आप घुमा लेंगे तो ऐसे घुमाएंगे तो फिर ये घूम जाएगा पूरा। आप इसको घुमा के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको घुमाएंगे तो ऐसे घूम के ही होगा, ओके। तो आप इसको घुमा के भी अपने हिसाब से घुमा के सीधा करके कीजिए, तो इसको हम सीधा कर देते हैं फिर से। तो फ्रेंड यहाँ पे और एक ऑप्शन है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए मोर जो ऑप्शन है ना फ्रेंड, यहाँ पे जाके आप यहाँ पे जो इंस्टॉल photopea, इंस्टॉल photopea मतलब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका होम स्क्रीन में एक ठो photopea का ऑप्शन चला जाएगा। तो आपको बार बार क्रोम में आने का जरूरत नहीं है, आप वहाँ पे जाके सिंपल सा कर सकते हैं, ठीक है। इसको ऐड कर देते हैं तो ये मेरा होम स्क्रीन में चला गया। कंप्लीट होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ गया हो। तो इसको हमेशा ऑन करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, एक बार ले लेंगे ना, अब इसको नहीं दिखाएंगे। देखिए तो मैं इसको सेव करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे सेव करना है। तो फाइल में जाइए, जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे एक्सपोर्ट एज है, यहाँ पे पीएनजी है, जेपीजी है, बहुत सारा फॉर्मेट है, ठीक है। यहाँ पे पीएनजी में सेव कर दीजिए, फिर जेपीजी में सेव कर दीजिए। तो यहाँ पे सेव करने के टाइम फ्रेंड दिखा रहा है, यहाँ पे देख लीजिए क्वालिटी, इसको हम हंड्रेड परसेंट कर देते। तो फ्रेंड इसको मैंने हंड्रेड परसेंट कर दिया। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे जो सेव का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये बेसिकली सेव मतलब डाउनलोड होता है, ठीक है। ये ऑनलाइन है ना, तो इसलिए एक, ये डाउनलोड होगा आपका। ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आया, डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए तो फ्रेंड ये डाउनलोड हो जाएगा। ये सर्वर से डायरेक्ट आपका फ़ोन में डाउनलोड हो गया, ठीक है। आप इसको ओपन करके देख सकते हैं, ये देख लीजिए। इसके बाद फ्रेंड जैसे आप यहाँ पे Photoshop में काम करते हैं सेम काम यहाँ पे कर पाएंगे, वो भी अपना फ़ोन से कर पाएंगे। पूरा Photoshop का फीचर्स को आप यूज़ कर पाएंगे इसमें, ठीक है। तो आपको एक बार मैं अपना लैपटॉप में दिखा देता हूँ कैसे करना है नहीं करना है। अच्छा वो और एक चीज़ जो आप लोगों को दिखाया था जो शॉर्टकट का है, मैं इसको बैक कर देता हूँ, ठीक है, लीव करके बैक कर देता हूँ। तो फ्रेंड ये देख लीजिए यहाँ पे जो Photoshop photopea का जो ऑप्शन है ना, वो शॉर्टकट होके मेरा होम स्क्रीन में आ गया। अब डायरेक्ट हम यहाँ पे क्लिक करके मैं डायरेक्ट ओपन कर पाऊंगा। इसके लिए बार बार हमको क्रोम में जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। एक बार आप क्रोम में जाइए, उसके बाद उसका शॉर्टकट ले लीजिए, उसके बाद आप डायरेक्ट यहाँ से ओपन कीजिए, ठीक है। ऐसे करके आप अपना काम बड़ी आसानी से कर पाएंगे। जब घर में नहीं रहेंगे, बाहर में कहीं ट्रैवल करेंगे, कहीं पे जाएंगे, वहाँ पे बैठ के आप अपना प्रोजेक्ट का काम पूरा कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको अपना लैपटॉप में दिखा देता हूँ कैसे करना है नहीं करना है। चलिए मैं अपना लैपटॉप ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड मैं अपना लैपटॉप में आ गया। अब सिंपल सा जैसे फ़ोन में किया था, यहाँ पे क्रोम ओपन करेंगे एंड क्रोम ओपन करने के बाद गूगल में जाएंगे एंड यहाँ पे photopea लिख देते हैं। तो पहले ऑप्शन आ गया photopea का, यहाँ पे सिंपल से क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड ये आपका जो नेट का कनेक्शन है उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। आपका नेट जितना फास्ट होगा उतना फास्ट खुलेगा, जितना स्लो होगा उतना स्लो होगा, और कोई दिक्कत नहीं है। तो न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक कर देते हैं। आपके यहाँ पर जो इंटरफेस है वो भी दिखा देते हैं, देख लीजिए। जो कम जो मेरा फ़ोन में आ रहा था छोटा करके, वो लैपटॉप में पूरा फैला हुआ बड़ा स्क्रीन है ना इसमें, तो आपको पूरा दिखा रहा है। ये देखिए सब कुछ यहाँ पे कर सकते हैं, जो आपको मैंने फ़ोन में दिखाया है सब कुछ है, सेम फीचर्स आप यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। साइड में देख लीजिए पूरा जितना भी आपका यूजेबल टूल है सब कुछ यहाँ पे। मैं एक तो स्क्रीन ले लेते हैं, इसको ओके कर देते हैं, क्रिएट कर लेते हैं। तो फ्रेंड ये मेरा आ गया। तो आप इसमें कुछ भी कर सकते हैं, जैसे मैंने दिखाया था फ़ोन में वही सेम एप्लीकेशन यहाँ पे कर पाएंगे। इधर लेयर का ऑप्शन आ गया, सब कुछ यहाँ पे है। जैसे मोर करके यहाँ पे इंस्टॉल photopea है, तो मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। आप ऐसे ले सकते हैं इसका, जैसे फ़ोन में लिया सिंपली आप लोग डेस्कटॉप में आ जाएगा आपका। तो ऐसे करके फ्रेंड आप लोग इसको यूज कर पाएंगे, आसानी से यूज कर पाएंगे। एंड फ्रेंड आप साइड में देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो एड है साइड में आता है, तो ये फ्री है, हालांकि पूरा सॉफ्टवेयर आपका फ्री है, लेकिन ये एड आएगा तो ये एड को बंद करने के लिए आपको पे करना पड़ेगा। तो ये साइड में कोई दिक्कत नहीं है, इसको आने दीजिए, इसके लिए पे करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग इसको फ्री बिंदास यूज़ कीजिए, ठीक है। एंड फ्रेंड इसका जो डिसएडवांटेज है वो यही है कि इसका, क्योंकि ये ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है तो इसके लिए आपको नेट स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। आपका नेट स्ट्रॉन्ग मतलब कुछ उतना ज़्यादा नहीं है, मतलब हंड्रेड के पे स्पीड होगा तो ठीक ठाक है इसके लिए। मेरा तो हंड्रेड के पे स्पीड चल रहा है अभी, मिनिमम हंड्रेड के पे स्पीड होगा तो आप स्मूथ यूज़ कर पाएंगे इसमें। एंड आपका और एक जो मेजर प्रॉब्लम होता है, कभी कभी इसका सर्वर डाउन रहता है तो उसके लिए कुछ इशू हो सकता है। कभी कभी सर्वर डाउन रहेगा तो आप तब उसको ऑन करेंगे तो ऑन नहीं होगा, तो हमेशा वो डाउन नहीं रहता है, कुछ कुछ होता है, ऑनलाइन सर्विस है तो होता है, आप लोगों को पता है। तो फ्रेंड ऐसे करके आप यूज़ कर पाएंगे, इसको आसानी से यूज़ कर पाएंगे। आप इसका डिटेल वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट पे लिखिए, मैं पूरा टूल का यूज़ आप लोगों को दिखा देंगे। मैं इसको यूज़ करता हूँ अभी, मेरा फोन से एडिट करता हूँ तो जल्दी हो जाता है, हमेशा लैपटॉप खोलने का जरूरत नहीं पड़ता। तो फ्रेंड इस video में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड लाइक एंड Share जरूर कीजिए। कुछ भी इस रिलेटेड क्वेश्चन हो तो फ्रेंड photopea रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट में लिखिए एंड SUBSCRIBE कर लीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए। So see you next video, तब तक के लिए बाय बाय।